मैं तो फैन बच्पन से मिलने के लिए मैंने दो हजार एक में मैच देखें नहीं मिल पाए दो हजार दो में मेरी मिसन थी सचीन सर से मिलना तो साइकल से जमसेत पूर गए लेकिन उस मैच में सचीन सर इंजोर्ड हो गए टेनिस अलबो की वज़ा से वो लंडन ट्रीटमेंट के लिए गए मेरा सपना धूरा हुआ फिर 2003 में ट्रेंगुलर सीरी थी इंडिया अस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड उस मैच को देखने मैं साइकल से गया और सचीन सर से मुलाकात हुई उन्होंने मैच को पास देना प्राड़म किये आज हमारे 296 वंडे 296 वंडे 166 आईवियल चैंपियन्स लिग और 69 टी ट्वेंटी और तीन रंजी ट्रोफी जो आज तक मैंने टीम इंडिया को चेर करते है आज भले ही सचीन सर ग्राउंड में हो ना हो हम उनको उनकी याद में मिस युतेंदुल कर लिखकर टीम इंडिया को चेर करते है और करते रहेंगे क्योंकि इसके लिए मैं संकनाद करता हूँ मैं साइकिल से बांगलादेश तीन टाइम गया मैं 2006 में पहली बार विदेश यातरा की जो साइकिल से लहोर पाकिस्तान साइकिल से गया और तीन टाइम बांगलादेश आप सचीन सर की रिस्पॉंस है जो आस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजिलैंड, दुबाई हसब देश को भेजे जाते है वो सचीन सर की किरपा है जब तक हम धरती पे है टीम इंडिया को सपोर्ट करते रहेंगे सचीन सर का नाम लिख कर आते रहेंगे जैसे कि ये फ्रंट साइड का हेर स्टाइल इंडिया, फेस, फ्रंट साइड बॉडी मैं खुद करता हूँ बात रही पीछे तो बैक साइड किसी भी फ्रेंड इधर जा रही है, सब को मालूम होती है हम आते हैं मैं तीन जोब छोड़ दिया, मैं भी गर्जवेट 2003 हिस्ट्री ओनर्स के बिद्धर थी है मैंने टिकट कलेक्टर हैदराबाद लाल गुड़ा वो मैंने इंटर्वियू पीटी मेंस निकाले इंटर्वियू थी उसके बाद ट्रेनिंग लेकिन मैंने इंटर्वियू लेटर फार करके मैं टीम इंडिया को सपोर्ट करने दिल्ली 2005 साइकिल से गए जब मैं पाकिस्तान साइकिल से गए तो उस समय मैं मेरी वाधा आई टीचर की नोकड़ी तो उस समय मैं टीचर की नोकड़ी छोड़ पाकिस्तान साइकिल से चले गए इस प्रकार मैं तीन जॉब एक सुधा डेरी की नोकड़ी थी जहां मैंने बरसों से पांच साल तक जॉब की और मुझे पासपोर्ट बनानी थी मैंने लौन मांगा तो उन्होंने नहीं दिये बस उस समय मैंने रिजाइन देकर अपनी पीएफ निकाल पासपोर्ट बनवाए और पाकिस्तान जाने में सफल रहे हैं बस सचीन सर का प्रेम है भले हैं आज सचीन सर क्रिकेट को अलवीदा कर दिये हम टीम इंडिया को सपोर्ट करने के लिए जब तक धर्ती पे है हम आते रहेंगे ये संख नहीं ये है जंगे ऐलान टीम इंडिया सबसे महान